गेहूँ में हमको पोटाश खाद का प्रयोग कब करना चाहिए तथा कितनी मात्रा में करना चाहिए तथा इसका स्प्रे करना क्या आवश्यक होता है, तो ये जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त होगी। यदि वीडियो के माध्यम से चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तथा साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर कर दीजिए, जिससे खेती किसानी से संबंधित वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। किसी भी फसल के लिए 16 पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है, जिसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस एवं पोटाश मुख्य पोषक तत्व होते हैं। यदि इन पोषक तत्वों की पौधों में कमी हो जाती है तो फसल पर कई प्रकार के दुष्प्रभाव देखने को मिलते हैं। जैसे नाइट्रोजन की कमी से पौधों की वानस्पतिक वृद्धि रुक जाती है, पौधे में पीलापन आ जाता है, ग्रोथ रुक जाती है तथा दूसरे जो फास्फोरस की कमी हो जाती है तो नए फल फूल नहीं आते हैं, पौधा काफ़ी कमज़ोर हो जाता है। इसकी कमी से उत्पादन पर काफ़ी प्रभाव पड़ता है। उसी तरीके से ही जो हमारा पोटाश है, अगर इसकी कमी हो जाती है तो हमारी जो उत्पादन है उस पर बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ता है। उत्पादन काफ़ी हमारा कम हो जाता है, दाने का आकार छोटा हो जाता है, पतला हो जाता है, चमकदार नहीं होता है। तो इन तरीके की बातों का प्रभाव हमारी फसल पर पड़ता है। बात आती है कि पोटाश का प्रयोग हमको कब कब करना चाहिए, तो मुख्य रूप से पोटाश का प्रयोग हमको फसल की बेसल डोज के रूप में जब हम बुआई करते हैं तब करना चाहिए। यदि किसी कारणवश हम नहीं कर पाते हैं तो कोई बात नहीं, सिंचाई से पहले हमको इसका प्रयोग कर देना चाहिए। सिंचाई से पहले प्रयोग करके उसके बाद सिंचाई कर देते हैं तो जो पोटाश की आवश्यकता हमारे पौधे को होती है वो पूरी हो जाती है। तथा साथ में यदि हम एन पी के जो घुलनशील रूप में आता है, पाउडर फॉर्म में आता है, जीरो जीरो पचास का प्रयोग करते हैं, उससे भी हमारी फसल में काफ़ी लाभ मिलता है। और इसका प्रयोग हमको कब करना चाहिए, जिस समय हमें गेहूं में बालियां आने लगें उस समय हमको इस, इसका प्रयोग करना चाहिए। इसके प्रयोग से दाना चमकदार बनता है, सुडौल होता है, साथ में पौधा भी काफ़ी मजबूत हो जाता है, जिससे आंधी तूफान में गिरने की संभावना बहुत ही कम हो जाती है। एन पी के उन्नीस उन्नीस का भी प्रयोग किया जा सकता है, लेकिन जब हम सिंचाई करें उसके बाद इसका प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन जो एन पी के जीरो जीरो पचास आता है, इसकी मात्रा की बात करें तो एक हेक्टेयर के लिए एक किलोग्राम मात्रा की आवश्यकता होती है। एक kilogram N P K zero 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 पचास एक सौ पचास से दो सौ लीटर पानी में घोल करके प्रति हेक्टेयर के हिसाब से छिड़काव कर देने से काफ़ी हमारी फसल को लाभ मिलता है। और इसका ध्यान रखना चाहिए, इसका प्रयोग हमको अगर हम बाली बनने से पहले या बाली बनने के समय करते हैं तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट हमको देखने को मिलता है।
तो ये छोटी सी जानकारी आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो अन्य किसान दोस्तों के साथ शेयर भी करें तथा कमेंट करके भी बताएं। यदि चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ऐसी ही खेती किसानी संबंधित वीडियो के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।